Hello friends, welcome to my channel. So friends, आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ हरी मटर के पराठे की recipe. तो मटर को जैसे सभी को बहुत पसंद होती है, तो ये पराठे भी एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखें, ये भी आपको बेहद पसंद आने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू कर लेते हैं आज की हमारी recipe. तो इसके लिए सबसे पहले हमने एक कटोरी यहाँ मटर ली है। मेज़रमेंट में ये आधा किलो से कम है। तो हमें सबसे पहले इस मटर को पीस लेना है मिक्सी में डालकर। तो इसमें हमें पानी वानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, हमें सिर्फ मटर को डालना है और ऐसे ही इसे पीसना है। तो इस तरीके से ये पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा, आप देख सकते हैं। तो अभी हमने दूसरी तरफ एक बर्तन लिया है, उसमें एक छोटा चम्मच हमने तेल डालेंगे, एक छोटा चम्मच हमने यहाँ ज़ीरा डाला है, एक ही छोटा चम्मच हम इसमें सौंफ डालेंगे और ग्रेट किया हुआ एक छोटा चम्मच हमने इसमें अदरक डाला है। इसको दो सेकंड के लिए हम भून लेंगे ताकि जो अदरक की कच्ची स्मेल होती है वो ख़त्म हो जाए। फिर एक चम्मच हमने इसमें कुटा हुआ धनिया डाला है। तो आप इसमें सौंफ और कुटा हुआ धनिया ज़रूर डालें, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है पराठों में। और ये नॉर्मल से मसाले होते हैं, सभी के किचन में आराम से भी मिल जाते हैं। तो अभी हमने यहाँ पे एक बड़े साइज़ का प्याज लिया था, तो उसको हमने बारीक इस तरीके से हमें काट लेना है। तो अभी हमने इसमें आधा प्याज डाल दिया है और आधा प्याज हमने बचा लिया है, हम बाद में यूज़ करेंगे इसे। तो एक चम्मच हमने इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी डाल दी है। तो हमें फ्लेम को यहाँ पे मीडियम ही रखना है, प्याज को हमें हल्का ही फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो अभी हमने जो मटर का पेस्ट बना के रखा था तो वो अभी हम इसमें डाल देते हैं। तो ये सारा पेस्ट हमने मटर का इसमें डाल दिया है। तो अभी इसमें मटर में मॉइस्चर होता है, तो उसमें जितना भी पानी है वो हमें हाई फ्लेम पे अच्छे से भून लेना है ताकि जो मटर के पेस्ट में जो नमी है वो सारी ख़त्म हो जाए। वरना अगर आप ऐसे ही अगर मटर के पराठे बनाएंगे तो इसका जो नमी की वजह से है ना पराठे अच्छे से नहीं बनेंगे और वो गीले गीले से लगेंगे आपको। तो यहाँ हमने मटर को अच्छे से भून लिया है। तो अभी हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे आधा चम्मच हमने यहाँ नमक डाला है, आधा छोटा चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर डाला है, एक छोटा चम्मच हम इसमें चाट मसाला डालेंगे, आधी छोटी चम्मच हम इसमें डालेंगे ज़ीरा पाउडर। अभी हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर भी डाल लेते हैं और आधी छोटी चम्मच हमने यहाँ पे धनिया पाउडर ही यूज़ करा है। तो अभी इन सभी मसालों को हम मटर में अच्छे से मिला देते हैं मटर के साथ। अभी हमने यहाँ पे फ्लेम को कर लिया है मीडियम। तो अभी सिर्फ दो सेकंड के लिए हम मसालों को और भून लेते हैं मटर के साथ। तो अभी दो सेकंड हो चुके हैं, फ्लेम को हमें कर देना है बंद। और अब हम हमने जो बाकी की प्याज बचा के रखी थी तो वो हम इसमें डाल देते हैं। इसे डालने से ये होगा जो आपके पराठे हैं उसका टेस्ट खाने में और अच्छा लगेगा। तो अभी हमने इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल दिया है। अब इसको हम मिला लेते हैं। तो अभी हमारी ये मटर की स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है। तो अभी हम इसे निकाल लेते हैं।
तो हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है। तो अभी हमें इसका आटा लगाना है। तो आटा लगाने के लिए हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिर्फ हमने नॉर्मली आटा लिया है, उसमें नमक डाल लिया है, उसे पानी से अब हम गूंद लेंगे। हमें इसमें कुछ भी ताम झाम नहीं करना है। और फिर भी देखिएगा आपके पराठे कितने क्रंची और कितने टेस्टी बनेंगे। तो इसके लिए हमें सिर्फ इसमें पानी से गूंद लेना है। तो अभी हम सीधा आते हैं पराठा बनाने के प्रोसेस पे। तो हमारा आटा लग के तैयार हो चुका है। तो हमने एक बड़ी सी यहाँ पे आटे की लोई बना ली है, आप देख सकते हैं इस तरीके से। और इसको हम हाथों से इस तरीके से फैला लेते हैं। तो पराठा बनाने के लिए हमें इसके किनार को पतला रखना है इस तरीके से। तो अभी हम इसे बेलन से बेल लेते हैं। थोड़ा सा ही बेलना है, हमें ज़्यादा नहीं बेलना है इसे। अभी हमें इसको किनार से बेलना है, बीच से नहीं बेलना है। बीच में ये मोटा रहेगा थोड़ा, और किनार से इसे हम हल्का हल्का पतला कर लेते हैं इस तरीके से। तो अगर आपको पराठे बनाने में कोई भी परेशानी आती है इस तरीके से, तो आप इस तरीके से बना कर देखिए, आपका पराठा बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, फटेगा नहीं, स्टफिंग बाहर निकल के बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो अभी हम इसमें मटर की स्टफिंग डाल देते हैं, बीच में रख देते हैं इस तरीके से। तो हमने यहाँ मटर की स्टफिंग रख दी है बीच में, और अभी हम इस तरीके से इसकी किनार पकड़ते हुए इसमें प्लेटें देते हुए इसको बंद कर देंगे, जिस तरीके से हम मोमोज़ बनाते हैं या मोदक बनाते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें बंद कर देना है। हल्के हाथों से हम इसे घुमाएंगे और ऊपर का जो एक्स्ट्रा आटा आ रहा है हाथ में उसे हम निकाल देंगे तोड़ के, ताकि बीच में हमारा पराठा है जो ज़्यादा मोटा ना हो। तो हमारे ये मटर के पराठे की लोई बनकर तैयार हो चुकी है। चलिए हम इनसे बेल लेते हैं। बेलने के लिए हमने इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगाया हुआ है। तो बेलने के लिए हमें इसे किनार से बेलते हुए बीच में लेके आना है, एक ही तरफ हमें नहीं बेलना है। पहले हम किनार पे बेलेंगे और फिर बेलन को हम बीच में लेके आएंगे इस तरीके से। अगर आप इस तरीके से बेलेंगे तो आपका पराठा बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। बहुत ही अच्छे से इसकी जो स्टफिंग है सारे पराठे में अच्छे से फैल जाएगी। आप देख सकते हैं पहले मैं इसे किनारे पे बेल रही हूँ, फिर बेलन को बीच में लेके आ रही हूँ, जिससे ये पराठे की स्टफिंग है चारों तरफ अच्छे से फैल रही है। तो अभी हमारा मटर का पराठा बनके तैयार हो चुका है। कितने अच्छे से बेला है आप खुद देख सकते हैं यहाँ पर। तो चलिए हम इसे सेक लेते हैं। तो हमने इस तरीके से तवे पर सेक लेना है। तवे को हमने पहले से अच्छे से गर्म कर लिया है, फिर उसके ऊपर हमने पराठा डाल देना है। आप पराठे को घी में या तेल में अपने चॉइस के अकॉर्डिंग सेक सकते हैं। ये एक तरफ से सिक चुका है, तो अभी हम इसे दूसरी तरफ इस तरीके से पलट देंगे, उसमें लगा देंगे हम तेल। तो मैं इसे रिफाइंड तेल में सेक रही हूँ, आप चाहे तो इसे घी में भी सेक सकते हैं। फ्लेम को हमने मीडियम रखा है और इस तरीके से हम घुमाते हुए इसे सेक लेते हैं।
तो चारों तरफ के हमें इस तरीके से थोड़ा थोड़ा घुमाते जाना है ताकि पराठे चारों तरफ से एक साथ सिके। तो इस तरीके से घुमा घुमा के हमने ये पराठे सेक लिए हैं। फ्रेंड्स, ये हमारे मज़ेदार से पराठे बनकर तैयार हो चुके हैं। आप इसे चाय के साथ खा सकते हैं, सुबह नाश्ते पे चटनी के साथ खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लग रहे थे। सो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की हमारी ये recipe पसंद आई हो तो जाके मेरे चैनल के ऊपर सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ट्राई ज़रूर करें इन पराठों की recipe को। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि कैसी लगी आपको आज की हमारी recipe. So friends, thank you for watching my channel. Take care, bye bye.